हेलो फ्रेंड्स, मैं शिखा एक बार फिर से आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाएँगे ब्रेकफास्ट की रेसिपी जिसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी बनाकर रख सकते हैं। ये बहुत ही इजी और हेल्दी रेसिपी है। साथ ही मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर करें। तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए देखते हैं आज की रेसिपी। यहाँ पर मैंने एक स्वीट कॉर्न लिया है और एक पटैटो लिया है जिसे मैंने बीच में से कट करके अच्छे से बॉईल कर लिया है। और आप इसे एज इट इज़ वॉश करके दोनों को एक साथ बॉईल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने स्वीट कॉर्न को भी पूरा ही बॉईल कर लिया है। मैं एक दाना निकाल कर आपको दिखाती हूँ। ये अच्छे से पक चुका है। आपको इतना इसे पकाना है लगभग अंदाजे से 80 परसेंट आपको इसे कुक करना है। बहुत ज़्यादा भी नहीं मिक्स करना है, नहीं तो ये जो दाने हैं स्वीट कॉर्न के वो बिल्कुल गल जाएँगे। तो देखिए कुछ इस तरीके से दाने बिल्कुल प्रॉपर अलग से दिखाई दे रहे हैं। अब हम इन्हें कट करके तीन पार्ट में कट कर लिया है पहले हमने, और अब मैं इसे चाकू की हेल्प से सारे दानों को बाहर निकाल लूँगी। आप इस तरीके से छोटे-छोटे पार्टों में कट करके और इस तरीके से दाने निकालेंगे ना तो बिल्कुल अच्छे से दाने बाहर निकल आएँगे, क्योंकि ये ऑलरेडी बॉइल्ड है तो इसीलिए इसके दाने बहुत ही इजी तरीके से निकल आते हैं। और साथ ही आप इनको थोड़ा सा ठंडा कर लें, गरम-गरम में से दाने ना निकालें, नहीं तो इनके दाने भी अच्छे से नहीं निकलते हैं। और यहाँ पर देखिए इस तरीके से प्रॉपर तरीके से मैंने सारे दाने निकाल लिए और इन्हें हम अलग कर देंगे। और अब हम इसे बाउल में डाल लेंगे आलूओं के साथ। और अब हम इसमें आप चाहें तो कोई भी वेजिटेबल इसमें मिक्स कर सकते हैं, बच्चों को खिलाना चाहें, बट मैं यहाँ पर नॉर्मल ब्रेकफास्ट के लिए बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पर प्याज और हरा धनिया, हरी मिर्च बस यही ऐड किया है। और इन्हें ऐड करने के बाद अब हम इसमें थोड़े से ड्राई मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने यहाँ पर केवल नमक और लाल मिर्च का यूज़ किया है। और अगर आपको खट्टा बहुत ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये मिक्स हो चुके हैं इस तरीके से। और अब हम इनकी टिक्कियाँ बनाएंगे। आप चाहें तो इन्हें गोल बना सकते हैं, चाहें तो इन्हें ओवल शेप में भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए पहले आप हैंड वॉश कर लीजिए और उसके बाद अपनी हथेली पे घी लगाकर और उसके बाद हम इनको टिक्कियों को बनाएँगे जिससे ये हाथों में नहीं चिपकेंगी और बहुत ही स्मूथ बनकर तैयार होंगी। इस तरीके से आपको पहले गोल करना है और फिर उसे प्रेस करके दबा देना है। आपको बहुत ज़्यादा बड़ी टिक्कियाँ नहीं बनानी है क्योंकि ये क्या होता है, अंदर से सिक नहीं पाती हैं और ना ही ये क्रिस्पी हो पाती हैं। तो आपको छोटी छोटी सी और पतली ही टिक्कियाँ बनानी है जिससे बच्चे भी लंच बॉक्स में इजी खा सकें और अंदर से भी बिल्कुल कच्ची ना रह पाएँ, ये बिल्कुल अच्छे से सिक जाएँ। आप इसे चाय के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं और या फिर जैसे बारिश का मौसम होता है ना, उसमें भी ये बहुत ही अच्छी लगती हैं। आप नॉर्मल कॉर्न्स के साथ भी इसको बनाकर ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपके बच्चे वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं तो आप इसमें बहुत सारी जो भी बच्चों को पसंद है या आप जो भी खिलाना चाहते हैं ग्रीन वेजिटेबल तो वो इसमें मिक्स कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर मैंने दो टिक्कियाँ आपको बनाकर बता दी हैं। अब इसी तरीके से हम सारी टिक्कियों को रेडी कर लेंगे। देखिए यहाँ पर लगभग चौदह से पंद्रह टिक्कियाँ बनकर तैयार हुई थी इतने मटेरियल में। अब हम एक पैन लेंगे। आप चाहें तो इन्हें तवे पर भी बनाकर तैयार कर सकते हैं क्योंकि हम इन्हें डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं, केवल हम इनको दोनों तरफ से सेकेंगे, सैलो फ्राई करेंगे। तो इस तरीके से मैंने पैन में पहले घी गरम कर लिया है। जब अच्छे से घी गरम हो जाएगा तब हम टिक्कियों को इसमें डाल देंगे। आप ध्यान रखिएगा गैस का फ्लेम आपको लो ही रखना है। अगर आप मीडियम या हाई फ्लेम कर देंगे तो टिक्कियाँ जल जाएँगी ऊपर से और अंदर से बिल्कुल भी नहीं सिकेंगी और वो बहुत गंदा सा टेस्ट भी देंगी। अब इस तरीके से हम सारी टिक्कियों को इसमें रख देंगे और इसमें घी डालकर और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे कि चारों तरफ अच्छे से घी लग जाए और उसके बाद इसे लो फ्लेम पर सिकने देंगे। और लगभग इनको सिकने में चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा। जब ये अच्छे से सिक जाती हैं तो अब हम इनको पलट लेंगे। यहाँ पर मैं पहले फोक से ट्राई कर रही थी बट मेरे से हो नहीं पा रहा था और ये टर्न नहीं हो रही थी। फिर मैंने उसके बाद दूसरी चम्मच से इसको पलटने के लिए ट्राई किया था। तो आप चाहें तो फोक से भी वैसे अच्छे से पलट जाती हैं बट पता नहीं क्यों आज मुझसे सब गड़बड़ हो रहा था। और देखिए ये अच्छे से सिक गई है ना, बिल्कुल गोल्डन कलर आया बहुत ही प्यारा सा। इसी तरीके से अब ये एक साइड से तो अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी हैं, अब हम इन्हें टर्न कर लेंगे और दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से गोल्डन होने तक अच्छे से पका लेंगे इनको। और देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना। और आप यकीन मानिए अगर इनको घी में बना के तैयार करोगे ना तो इनका टेस्ट ना बिल्कुल डबल आएगा। और बाकी आप अगर चाहें तो इसे कुकिंग ऑयल में भी बनाकर रेडी कर सकते हैं, और बट आप मेरे कहने पे एक बार इनको घी में ही बनाकर देखना। ये हेल्दी के साथ साथ बहुत ही टेस्टी होती हैं और साथ में बहुत ही आसान तरीके से बन जाती हैं। अगर हमारे पास आलू बॉयल हो तो हम आलू से बहुत सारी recipes को बना सकते हैं झटपट। और बच्चों को तो क्या होता है कि लंच बॉक्स में है ना नई नई चीज़ें ले जाने का शौक़ होता है तो ये दिखने में भी कुछ डिफरेंट लगेंगी ना तो बच्चे आराम से सब्जियों को और लंच बॉक्स को पूरा फिनिश कर कर आते हैं। साथ ही मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट दोबारा से करना चाहूँगी, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं या आप इसी तरीके से नई नई वीडियोस और देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन है उस पर भी प्रेस करें और उसमें ऑल पर टिक कर दें, जिससे कि आपको जैसे ही मेरी वीडियोस आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाएगा। और देखिए, आप बनाइए, एंजॉय कीजिए और मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बनाइए, बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी।